दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सर्षो के तेल के साथ ये मिला कर खिला दो दूद की मातरा डबल कर लो दूद की मातरा दोगणी कर लो दोस्तों सरसो के तेल के साथ आपने अपने गायबैस को क्या देना चाहिए आज की वीडियो के अंदर आपको ये डीटेल्स में बताऊँगा वैसे मैंने कई बार वीडियो में बताया है कि अगर आप सरसो का तेल एक लिमिट मातरा में सही मातरा में डाक्टर के बताए अनुसार सही तरीके से देते हैं तो पसुओं में बहुत ज्यादा फायदा देखने को मिलता है और अगर आप बिना ग्यान के लंबे समय तक कितना भी तेल देते रहते हैं तो उसके कई बार नुक्षान भी देखने को मिलते हैं अती हर चीज की बुरी होती है दोस्तों लेकिन आप चिंता ना करें सी स्पाल मलिक है तो डोंट वरी टेंशन नहीं लेने का आज मैं आपको इस वीडियो में सरसो के तेल का सही परियोग और उसमें क्या मिला कर देना चाहिए जिसे आप अपने गाय बैस से दूद की मातरा डबल ले सकते हैं वो बताऊंगा डिटेल्स में तो वीडियो पूरी देखना कुछ भी मिस मत करना एक भी स्टैप मिस हो गया तो दोस्तो अधूरा ग्यान हमेशा खतरनाक होता है तो वीडियो पूरी देखिए पूरी जानकारी लेजिए और पूरा फायदा उठाईए तो नमस्कार दोस्तो मैं हूँ सीस पाल मलिक और दोस्तो अगर आप फेस्बुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे है तो हमारे पेज को फोलो कर लेजिए तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि आज की वीडियो में मैं आपको सर्सो के तेल के साथ दूद की मातरा डबल करने का तरीका बताऊंगा दूद दो गुना करने का तरीका बताऊंगा दोस्तो बहुत पालक है या या फिर dairy farmer है जो बार बार पूछते रहते हैं कि sir हमारे घाये वैंस की बयाने के बाद दूद की मात्रा नए बढ़ रही है, जितना दूद पहले बयात में दिया था उतना अब के नहीं दे रही है, पहले ब्यात से अब के बार आदा ही दे रही है पहले ब्यात में 20 किलो दूद दिया था लेकिन अब के बार 10 या 12 किलो ही दे रही है बहुत कुछ करके देख लिया, महिंगी दवाईया देख लिया, सभी तरह के देशी एंग्रेजी नुद्ध के आज मा के देख लिये लेकिन दूद्ध नहीं बढ़ पा रहा है, तो उस तरह के केस में जो मैं नुद्ध का आज बताओंगा कुछ दवा बताऊंगा उनके परियोग करके आप अपनी गायबैस का दूद दोगुना कर सकते हैं तो दूद डबल लेना है तो आपने क्या करना है आपने 100 गराम सरसो का तेल लेना है अगर आपके गायबैस 500 कजी से ज्यादा कीवेट की है तो आप यह मातरा डबल भी कर सकते हैं 200 गराम सरसो का तेल भी ले सकते हैं तो दोस्तों यह 100 गराम आपने सरसो का तेल लेना है उसमें आपने 50 से 100 गराम नमक आयोडीन युक्तनमक मिला लेना है यानि कि आप 100 ग्राम सर्शो का तेल ले रहे हैं तो आप उसमें 50 ग्राम जो साधार नमक होता है आयोडीन युक्त नमक वो मिलाना है और अगर आप 200 ग्राम सर्शो का तेल ले रहे हैं तो उसमें आपने 100 ग्राम साधार नमक मिलाना है फिर दोस्तों आपने आपकी जो गायबैस है उसके बोडी वेट के अनुसार गुड लेना है अगर आपकी गायबैस 500 किलो वोजन की है तो आपने 500 गराम गुड लेना है यान की आदी किलो और अगर आपकी गायश 300 किलो बोडी वेट की है तो आपने 300 गराम गुड लेना है तो ये दोस्तों आपने अब करना क्या है आपने 1 से 1.5 किलो पानी लेना है अगर आप 300 गराम गुड ले रहे हैं तो 1 किलो पानी ले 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 जिए और अगर आप 500 गराम गुड ले रहे हैं तो 1.5 किलो पानी ले लीजिए उसमें गुड को अच्छी तरह से उबाल लीजिए उसमें उबाल आने के बाद फिर आप उसमें सर्शो का तेल जितना भी आपने लिया है वो मिला दीजिए और उसमें नमक भी आप मिला दीजिए फिर एक बार फिर आप उसको उबाल लीजिए और फिर आप उसको ठंडा कर लीजिए ठंडा करने के बाद दोस्तो जो भी आपने दाना मिशरन बनाया है उसमें आपने ये मिशरन मिला देना है अब दूड डबल करने के लिए आपने क्या करना है जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया था कि सर्चो के तेल के साथ दूड डबल लेने का तरीका बताऊंगा तो अब दूड डबल लेने के लिए आपने क्या करना है तो दोस्तो ये तरीका तो आपने एक टाइम देना है आप सुबह भी दे सकते हैं या साम को भी दे सकते हैं तो दूसरे टाइम आपने दूट डबल करने वाला तरीका देना है वो कुछ दबाईया है तो उसमें सबसे पहले आता है केरस कंपनी का गलेक्टो गोग पाउडर जो की आप सामने सक्रीन पर देख रहे हैं ये एनरजी बूस्ट करता है पुसुओ की जो रोमन समदी समस्याए होती है उनको दूर करता है उनके पाचन को हाजमे को तेज करता है जिसे दूद की मातरा बढ़ती है और दोस्तो जो गायबैस पाउस्ती नहीं है जिनमें दूद की मातरा कम रहती है दूद नहीं बढ़ा पाती है तो उनके लिए भी ये बहुत ही फायदे मन रहता है तो दोस्तो ये गलेक्टोगोग पाउडर आपने डेली 30 ग्राम देना है और ये 15 दिन तक लगातार आपने देना है दूसरा दोस्तो आपने इसके साथ केरस कमपनी का ही कैलपोंट पाउडर मिला लेना है वो आपने 40-50 ग्राम डेली मिलाना है और वो भी आपने 15 दिन तक लगातार देना है और दोस्तो ये दोनों पाउडर आपने एक टाइम मिला लेने है जैसे कि एक टाइम जो आप अपने गायबैस को दलिया या फिर दूसरा जो दाना मिश्रन देते हैं उसमें आपने वो गुड़ वाला नुश्का अपनाना है और दूसरे टाइम आपने ये जो पाउडर है दो पाउडर ये मिलाना है एक तो है इनमें गलेक्टोगोग पाउडर वो आपने 30 ग्राम डेली देना है 15 दिनों तक है दूसरा है कैलपोंट पाउडर वो आपने 40-50 ग्राम देना है डेली देना है वो भी 15 दिनों तक है तो दोस्तों ये जो powder है ये आप चाहे आपकी गायबैस pregnant हो चाहे ना हो तब दोनों ही situation में आप ये दे सकते हैं लेकिन जो वो गुड़ वाला और तेल वाला जो मैंने फर्मूला बताया था जो देशी नुश्का बताया था वो आपने जब आपकी गायबैस pregnant नहीं होती है त भुगतने पड़ सकते हैं तो गुड़ वाला pregnant को नहीं देना है और जो ये powder वगरा है ये आप प्रेगनेट को भी दे सकते हैं और नॉर्मल को भी दे सकते हैं तो दोस्तों आगे आप पसुओ की कौन सी समस्या पर कौन सी बिमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज्यादा से ज्यादा कोमेंट करें जिस भी पसुओ की समस्या पर ज्यादा से ज्यादा कोमेंट आएंगे उसी के बारे में अगली वीडियो बना दूंगा उसकी पूरी डिटेल्स बताऊंगा उसकी पूरी जानकारे दूंगा और उसका पूरा 100% सो में से 100% इलाज बताऊ तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा कोमेंट करें और दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाए बाजू में जो घंटी का बटन उसको भी दबाकर ओल पर सेट करते जाए ताकि हमारी आगे आने वाली सबी वीडियो सीधी आपके पास पहुंच जाए और आप दूसरे पसुपालक वायों के साथ ताकि वो भी वीडियो से फाइदा उठा सके तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ तब तक नमस्कार